और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि और शनिवार का दिन है। त्रयोदशी तिथि आज दोपहर 1:10 तक रहेगी। उसके बाद चतुर्दशी तिथि लग जाएगी। आज रात 10:22 तक शोभन योग रहेगा। इस योग को बड़ा ही अच्छा माना जाता है। इस योग के दौरान शुरू की गई यात्रा मंगलमय और सुखद रहती है और मार्ग में किसी प्रकार की असुविधा नहीं होती है। साथ ही जिस उद्देश्य से यात्रा की जाती है वो भी पूरा हो जाता है और व्यक्ति को आनंद की अनुभूति होती है। आज का पूरा दिन पार करके अगली भोर 4:39 तक भरणी नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित 27 नक्षत्रों में से दूसरा भरणी नक्षत्र को माना जाता है। भरणी का अर्थ होता है भरण पोषण करना। भरणी नक्षत्र के स्वामी शुक्राचार्य हैं और इसकी राशि मेष है, अतः इसके चारों चरण मेष राशि में ही आते हैं। इसके अलावा भरणी नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह त्रिकोण आकृति को माना जाता है, जबकि वनस्पतियों में इसका संबंध आंवले के पेड़ से बताया गया है। आपको बता दूं कि जिन लोगों का जन्म भरणी नक्षत्र में हुआ है उन लोगों को आज के दिन आंवले के पेड़ की पूजा करनी चाहिए और संभव हो तो आज के दिन आंवले का पेड़ भी लगाना चाहिए। साथ ही इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि आप किसी भी रूप में आंवले के पेड़, उसके फल या उससे जुड़ी किसी भी अन्य चीज़ को नुकसान न पहुंचाएं और आंवले से बनी किसी भी चीज़ का सेवन न करें। आज वट सावित्री व्रत और मास शिवरात्रि व्रत की। देखो क्या है कि आज ही है वट सावित्री व्रत और आज से 3 दिवसीय वट सावित्री व्रत का प्रारंभ है। आज ही से शुरुआत है। आज वट सावित्री व्रत का पहला संयम है। ये व्रत मुख्य तौर पर महिलाओं के द्वारा अपने पति की लंबी आयु के लिए, संतान प्राप्ति के लिए और अपने घर परिवार के सुख सौभाग्य में वृद्धि के लिए किया जाता है। सावित्री ने इसी व्रत के प्रभाव से अपने पति सत्यवान के प्राण यमराज से बचाए थे। अतः सौभाग्यवती महिलाओं के लिए ये व्रत बड़ा ही महत्वपूर्ण है। लेकिन जानकारी के लिए आपको बता दूं, इस व्रत की तिथि को लेकर कई तरह के मतभेद देखने को मिलते हैं। कुछ शास्त्रों में इस व्रत को ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी, चतुर्दशी और अमावस्या तक करने का विधान है। तो वहीं राजमार्तंड के पृष्ठ 1394, वर्ष क्रिया कौमुदी के पृष्ठ 260 और तिथि तत्व के पृष्ठ 121 के अनुसार ज्येष्ठ शुक्ल चतुर्दशी से ज्येष्ठ पूर्णिमा तक इस व्रत को करने का विधान बताया गया है। अतः शास्त्रों के अनुसार इन दोनों ही तिथियों में व्रत मान्य है। जहां उत्तर भारत में वट सावित्री के इस व्रत को ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष में किया जाता है, तो वहीं दक्षिण भारत में इस व्रत को ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष में किया जाता है। फिलहाल हम ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष के दौरान किए जाने वाले वट सावित्री व्रत की बात कर रहे हैं।
बरगदाही अमावस। आपको यहाँ एक महत्वपूर्ण बात और बता दूं कि बहुत से लोग आज ज्येष्ठ त्रयोदशी से लेकर अमावस्या 3 दिनों तक वट सावित्री व्रत करते हैं, तो वहीं कुछ लोग केवल अमावस्या के दिन इस व्रत को करते हैं। वैसे इस व्रत का मुख्य रूप से महत्व अमावस्या के दिन ही है, लेकिन आप अपनी श्रद्धानुसार इस व्रत को 3 दिन या केवल अमावस्या के दिन कर सकते हैं। इस व्रत के दौरान वट वृक्ष या बरगद के पेड़ की उपासना का विधान है। ऐसा माना जाता है कि सावित्री ने भी अपने पति सत्यवान के प्राण बचाने के लिए इसी पेड़ के नीचे यमराज की उपासना की थी। अतः आप भी इस व्रत से लाभ उठा सकते हैं। इसके अलावा अमावस्या के दिन इस वट सावित्री व्रत के दौरान वट वृक्ष या बरगद के पेड़ की किस प्रकार पूजा करनी चाहिए, उसकी उचित विधि क्या है, इसके बारे में हम सारी जानकारी आपको कल के दिन देंगे। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे मास शिवरात्रि की। आज मास शिवरात्रि व्रत भी है। जैसा कि आप जानते हैं कि हर महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को मास शिवरात्रि व्रत किया जाता है। दरअसल त्रयोदशी तिथि आज दोपहर 1:10 तक रहेगी, उसके बाद चतुर्दशी तिथि लग जाएगी जो कि अगले दिन दोपहर 2:56 तक रहेगी। और मास शिवरात्रि का व्रत उस दिन किया जाता है जिस दिन चतुर्दशी तिथि रात के समय हो। जाहिर तौर पर आज के दिन चतुर्दशी तिथि पूरी रात रहेगी, जबकि कल के दिन रात होने से पहले ही चतुर्दशी तिथि समाप्त हो जाएगी। अतः मास शिवरात्रि का व्रत आज ही के दिन किया जाएगा। आज के दिन भगवान शिव की पूजा का विधान है। आज भगवान शंकर को बेलपत्र, पुष्प, धूप, दीप और भोग चढ़ाने के बाद शिव मंत्र का जप किया जाना चाहिए। कहते हैं ऐसा करने से मनचाहे फलों की प्राप्ति होती है और जीवन में चल रही सभी समस्याओं का समाधान भी निकलता है। इसके अलावा आज जो भक्त मास शिवरात्रि का व्रत करते हैं, भगवान शिव उनसे प्रसन्न होकर उनके सभी कामों को सफल बनाते हैं। आज मास शिवरात्रि का व्रत करके और कुछ खास उपाय करके आप कैसे अपने जीवन में सारे कार्यों को सफल बना सकते हैं और समस्याओं का समाधान पाकर अपनी मनचाही इच्छा पूरी कर सकते हैं, आज हम इसकी चर्चा करेंगे। तो ये थी वट सावित्री व्रत और मास शिवरात्रि व्रत से जुड़ी कुछ खास जानकारी। अब हम बात करेंगे आज किए जाने वाले उपायों के बारे में। अगर आप अपने परिवार की समृद्धि बनाए रखना चाहते हैं तो आज के दिन भगवान शिव को दही में थोड़ा सा शहद डालकर भोग लगाएं और भगवान को हाथ जोड़कर प्रणाम करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके परिवार की समृद्धि बनी रहेगी। अगर आप अपने किसी शत्रु से परेशान हैं तो उससे मुक्ति पाने के लिए आज के दिन स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान शिव के सामने घी का दीपक जलाएं। साथ ही शिव जी के इस मंत्र का 11 बार जप करें। मंत्रो था ओम शं शं शिवाय शं शं कुरु कुरु ओम। आज के दिन ऐसा करने से आपको अपने शत्रुओं से जल्द ही छुटकारा मिलेगा।
अगर आप अपने धन धान्य और भौतिक सुखों में बढ़ोतरी करना चाहते हैं तो आज के दिन सुबह स्नान आदि के कार्यों से निवृत्त होकर अपने घर के आसपास किसी शिव मंदिर में जाकर जल में थोड़ा सा गंगा जल डालकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। साथ ही भगवान से हाथ जोड़कर प्रार्थना करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके धन धान्य और भौतिक सुखों में बढ़ोतरी होगी। अगर आपको कोई परेशानी है और आप उसका हल नहीं निकाल पा रहे हैं तो अपनी परेशानी का हल निकालने के लिए आज के दिन शिवलिंग पर दूध अर्पित करें। साथ ही 11 बेलपत्र पर चंदन से ओम लिखकर शिवलिंग पर चढ़ाएं और धूप दीप आदि से विधिवत शिवलिंग की पूजा करें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी जो भी परेशानी होगी उसका हल जल्द ही निकलेगा। अगर आप अपनी आमदनी को बढ़ाना चाहते हैं तो आज के दिन शिवलिंग पर दूध अर्पित करें। अगर संभव हो तो गाय का दूध अर्पित करें। साथ ही शिव मंत्र का 11 बार जप करें। मंत्र है ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। आधा शाह, पूरा शाह, छोटी की मात्रा। मंत्र महारणों में यह स्वरूप भी दिया हुआ है। ओम नमः शिवाय के अलावा यह स्वरूप भी दिया है। न म आधा शाह, पूरा शाह, छोटे ई की मात्रा, वाय, ओम नमः शिवाय। इस प्रकार जप पूरा हो जाने के बाद अपनी आमदनी में बढ़ोतरी के लिए भगवान के सामने हाथ जोड़कर विनती करें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी। अगर आप कर्ज से मुक्ति पाने के साथ ही अपना आर्थिक पक्ष मजबूत करना चाहते हैं तो आज के दिन शिवलिंग पर तिल चढ़ाएं, साथ ही भगवान को मिश्री का भोग लगाएं। आज के दिन ऐसा करने से आपको कर्ज से छुटकारा मिलेगा, साथ ही आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। अगर आप अपनी सभी मनोकामनाओं को पूरा करना चाहते हैं तो आज के दिन शिव मंदिर जाएं और शिवलिंग पर धतूरा चढ़ाएं, साथ ही शिव जी को प्रणाम करें और उनके सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। फिर शिव जी के मंत्र का 108 बार जप करें। मंत्र है ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। आज के दिन ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। अगर आपको अपनी पढ़ाई लिखाई से संबंधित किसी प्रकार की परेशानी आ रही है तो उस परेशानी से बाहर निकलने के लिए आज के दिन सुबह स्नान आदि के बाद आपको शिव चालीसा का पाठ करना चाहिए। साथ ही शिवलिंग पर चंदन का टीका लगाना चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से पढ़ाई लिखाई से संबंधित आपकी सभी परेशानियों का हल निकलेगा। अगर आपका जीवन तरक्की के रास्ते की ओर बढ़ता बढ़ता बीच में कहीं अटक गया है तो जीवन में तरक्की को बनाए रखने के लिए आज के दिन सुबह के समय शिव जी को पंचामृत और सफ़ेद फूल चढ़ाइए। आज के दिन ऐसा करने से जीवन में आपकी तरक्की बनी रहेगी।
तो ये थी चर्चा आज के योग, आज के नक्षत्र और समय के बारे में और तदनुकूल उपायों के बारे में। उम्मीद है कि आप इन उपायों को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।